नवसका दोस्तों ये गिरेनो को माइक है और इसके बारे में आप अच्छे तरह से जानते होंगे तो ये यूटूब के लिए है और नहीं है देखो अगर आप यूटूब पर वीडियो रिकॉर्डिंग करने के बाद उसके बाद एडेंटि करते हो और उसके बाद इस बाद यहां यहां तो उसके लिए अलग से डान्लोड करना पड़ता है और उसके लिए यहें डांलौड करना परता है और उस चेमरा का नाम है और उसमें वीडियो में जाकर एडियो सेटिंग आता है जा के सेटिंग करना है उसके बाद आपका माइक काम करेगा और आप सोचेंगे कि यूटूब पर लाइब कर लों तो यह लाइब के लिए सही नहीं है मैंने चेक नहीं किया लेकिन लोगों ने बताया है कि चलता है और मैंने भी दो गंटे के मतलब दो गंटे के लगतार वीडियो रिकॉर्डिंग किया था तो उसमें अभी भी बैटरी इसका मतलब काम कर रहा था क्योंकि इसमें बैटरी देखाता नहीं कि कितना परसेंट बच कर पाएगा यह काम नहीं करता यह सिर्फ recording के लिए सही है 20 मिटर क्या है इसका मतलब दूरी है 20 मिटर पर आप recording कर सकते हो और ठीक ठाक recording हो जाता है कोई problem नहीं आता है सस्ता है सही है ठीक है ठीक है तो यह छोटा सा वीडियो में आपको बतना चाहता था ये अगर आप लेना चाहते तो ये बात को ध्यान रखना है recording के लिए सही है live के लिए सही नहीं है अगर आप live करना चाहते है youtube पर facebook पर तो ये उसमें connect नहीं होगा कितना भी जोगार लगा लो कितना भी कुछ कर लो यो नहीं हो पाएगा अभी तो नहीं हो रहा है किसी भी youtube वाले जो खरीदे होंगे youtube पर वीडियो उनका वीडियो जाकर देखो ये live के बारे में नहीं बताते है क्योंग ये होता है नहीं है आपको खरीदना है तक खरीद सकते हो इसमें गरांटी भी आ जाता है एक साल के लिए तो ये आपके लिए सही है पर live के लिए मैं फिर से बता रहा हूँ live के लिए सही नहीं है